हेलो दोस्तों, मेरा नाम आकाश सिंह है और आप लोगों का फिर से स्वागत है A3 brothers में। और आज की फर्स्ट न्यूज़ आ रही है LeEco के लीक से, और उस लीक में पता चला है कि LeEco जल्द ही एक फ़ोन लॉन्च करने का प्लान कर रहे हैं जिसका नाम होगा le2s, जिस ये le2s upgrade version है le2 का। और specification हमें पता चल रही है कि इसके अंदर एट जी बी रैम और स्नैपड्रैगन 821 प्रोसेसर आपको मिल सकता है। और अभी जो le2 है उसके अंदर आपको थ्री, तीन जी बी रैम और सिक्स फिफ्टी टू स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर मिलता है। और कुछ इमेज भी लीक्स हुई हैं गिस चाइना की साइड से, तो आप देख सकते हैं। मैं नहीं मानता ये लीक ट्रस्टवर्दी हो सकती है, क्योंकि अभी जो LeEco का le2 है उसके अंदर इतना कोई specification इतने अच्छे नहीं है कि वो एकदम इसको इतना अपग्रेड कर देंगे कि आपको एट जी बी रैम दे दें उसके अंदर। बट ये हो सकता है कि LeEco कोई नए फ़ोन, नए फ्लैगशिप फ़ोन का लॉन्च करने का प्लान कर रहे हों जिसके अंदर वो ये specification दे रहे हों। एक थोड़े दिन पहले ही कुछ लीक्स आई थी LeEco की साइड से कि LeEco प्लान कर रहा है ड्यूल कैमरा सेटअप का अपने न्यू फ़ोन में, और कुछ लीक्स भी हुई थी इमेज बैक कवर की, बैक पैनल की, तो आप फोटो में देख सकते हैं। और कुछ न्यूज़ सैमसंग की साइड से भी आई थी कि सैमसंग सप्लाई दे रहा है कुछ ड्यूल कैमरा मॉड्यूल्स के LeEco, Xiaomi और ओप्पो को। तो अब देखते हैं कि ये बात कितनी सच होगी आगे टाइम में। तो आज की सेकंड न्यूज़ रिलेटेड है Xiaomi से। Xiaomi प्लान कर रहा है अपनी ऑफलाइन प्रेजेंस भी बढ़ाने का, इसीलिए उनने अभी कुछ इंडियन डिस्ट्रीब्यूटर से पार्टनरशिप करी है जिनके थ्रू वो अपनी ऑनलाइन प्रेजेंस बढ़ाएगा। और उन्होंने ये कहा है कि वो 5000 शॉप्स में अपना mobile डिवाइस अवेलेबल कराएंगे इन डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू, और कुछ महीने में वो अपने सेल की फिगर्स बढ़ाना चाहते हैं। वैसे भी Xiaomi अपनी 90% फ़ोन्स और डिवाइसेस ऑनलाइन चैनल के थ्रू बेचते हैं और वो अपना ऑफलाइन ऑफलाइन चैनल को भी बढ़ाना चाहते हैं अपनी सेल्स के लिए। तो ये एक अच्छा स्टेप होगा उन लोगों के लिए जो लोग ऑनलाइन इतना नहीं जानते और ऑनलाइन इतने डिवाइस नहीं खरीद पाते, उन लोगों के लिए एक अच्छा होगा कि Xiaomi devices अब उनके लिए भी अवेलेबल होंगे शॉप्स पे। और उन लोगों के लिए भी अवेलेबल, उन लोगों के लिए भी ये अच्छी बात है जो लोग ऑन ऑन the time अपने डिवाइस को चेक करके लेना चाहते हैं, ना कि आप ऑनलाइन देखें और उसे ऑर्डर कर दें। तो ये एक अच्छा स्टेप है Xiaomi की साइड से। और आज की थर्ड न्यूज़ है Kodak से रिलेटेड। Kodak ने भी अपने कुछ टीवी लॉन्च करे हैं इंडियन budget टीवी मार्केट में, और उन आपको अवेलेबल हैं 32 इंचेस, 40 इंचेस और 50 इंचेस के पैनल में। और इन टीवी की प्राइस आपको अराउंड सेवनटीन से सेवनटीन थाउजेंड से थर्टी सिक्स थाउजेंड के बीच में मिल जाएगी, जो कि आपको एंड्रॉयड किटकैट 4.4 पे अवेलेबल होंगे। और ये टीवी आपको अवेलेबल हैं शॉपक्लूज़, फ्लिपकार्ट और अमेज़ॉन पे। तो ये एक छोटी सी न्यूज़ थी आपको smart tv से रिलेटेड। आज की फोर्थ न्यूज़ रिलेटेड है motorola से। motorola का एक थर्ड जनरेशन का phone, budget smartphone Moto E लास्ट मंथ जिसके बारे में पता चला था वो जल्द ही इंडिया में लॉन्च होने वाला है, क्योंकि ये फ़ोन स्पॉट हुआ है एक इंडियन इंपोर्ट वेबसाइट पे जिसका नाम है ज़ोबा। उस वेबसाइट पे आपको इस फ़ोन की प्राइसिंग भी दिखेगी जो है around five thousand four forty six rupees. ये इसकी फ़ाइनल प्राइस नहीं है, ये इम्पोर्टेड प्राइस है। और आपको इस फ़ोन के अंदर पाँच इंच की एच डी डिस्प्ले देखने के लिए मिलेंगी विद क्वाड कोर प्रोसेसर। और इस फ़ोन के अंदर आपको twenty eight hundred M E H की बैटरी मिल सक मिलेगी और ये रन करेगा एंड्रॉयड सिक्स पॉइंट ज़ीरो मार्शमेलो को। और इसके अंदर आपको एट मेगापिक्सल का रियर कैमरा और फाइव मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलेगा। जहाँ तक कि प्राइस की बात है, ये मेरे को जहाँ तक लगता है कि ये टेन थाउजेंड से कम ही रखेंगे इस फ़ोन की प्राइस को, क्योंकि इनको कम्पीट भी करना है लो budget स्मार्टफोन जो कंपनियां हैं जैसे Xiaomi, कोलपैड और मीज़ू के डिवाइसेस से। तो ये अच्छी बात होगी अगर वो इस डिवाइस को टेन थाउजेंड रेंज से कम में लॉन्च करें। और आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ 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 इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आपके पास अगर कोई suggestion है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में उस suggestion को आप ड्रॉप कर सकते हैं। और अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।